विटामिन सी का सोर्स। कुछ लोग रोज हिप एक्सट्रैक्ट डालते हैं, जो गुलाब का फूल होता है उसके नीचे जो हरे रंग का बेड होता है उसका रोज हिप बोला जाता है उसका उसका एक्सट्रैक्ट वो भी विटामिन सी के लिए ही डाला जाता है, यानी विटामिन सी का कोई ना कोई एक्सट्रैक्ट डालने लग गए। अब ग्लूकोसामीन सल्फेट है क्या? ग्लूकोसामीन सल्फेट होता है हड्डियों का चूरा, मतलब प्योर हड्डियों का चूरा। जो लोग नॉनवेज खा के हड्डियां फेंक देते हैं, स्पेशली हमारे इंडिया में प्रोसेसिंग होती है इसकी हैदराबाद के अंदर, या जो लोग बकरों की हड्डियां फेंक देते हैं, मुर्गों की हड्डियां फेंक देते हैं, इन हड्डियों को हैदराबाद में इकट्ठा किया जाता है। जो थोड़ा बहुत मांस होता है उसको उखाड़ा जाता है, फिल्टर किया जाता है, उसके बाद इनको पानी में उबाल के साफ किया जाता है, उसके बाद इन हड्डियों का चूरा बनाया जाता है। हड्डियों के उस चूरे को नाम दिया जाता है ग्लूकोसामीन सल्फेट। अब इंसान मांस मुश्किल से पचा पाता है मॉडर्न साइंस के हिसाब से, और खाने को हड्डियां दे दी जाए, हड्डियों का एक्सट्रैक्ट दे दिया जाए, चाहे वो आधा ग्राम ही दे दिया जाए, तो मेरे ख्याल से वो पचाना और मुश्किल हो जाएगा। इसलिए ग्लूकोसामीन सल्फेट क्यों दिया गया, बड़ी सिंपल साइंस लगाई गई कि अगर हड्डियों के मिनरल्स और कार्टिलेज पूरा करना है तो डायरेक्टली हड्डियां ही खिला दो, क्योंकि उसमें वो सारे मिनरल्स होते हैं। बॉडी मेटाबॉलिक एक्टिविटी से उसको तोड़ ही लेगी, मेटाबॉलिज्म से उसको ब्रेक कर ही लेगा। ये सिंपल साइंस लगा दी गई थी। मतलब ये खरबों की आर एन डी थी कि किसी आदमी ने इतनी बुद्धि लगाई कि हड्डियों में से जो मिसिंग है वो हड्डियां खिला दो, वो उन हड्डियों में होगा तो वहां से हो जाएगा। तो इस पर ही बड़े साल खर्च हुए थे। मतलब हम लोगों ने बेवकूफी में गन्नों से गुड़ बना लिया और उन्होंने समझदारी में हड्डियों के बदले हड्डियां खिला दी। कितना गजब का फैक्टर है, वैसे देखा जाए तो बहुत अच्छा है। I am proud of my science. ऐसी साइंस पे तो मैं गर्व करता हूं और ऐसी साइंस के फॉलोअर्स पे भी गर्व करता हूं। लेकिन परेशानी क्या हुई कि ये हड्डियां पचती नहीं है, मेटाबॉलिक करना इतना आसान नहीं है। इसलिए जो लोग ग्लूकोसामीन सल्फेट खाते हैं वो देखते हैं उनको गैस बहुत बनती है, या ऐसे जोड़ों के दर्द के प्रोडक्ट खाने से उनको बाद में एसिडिटी बहुत बनने लग गई, मेटाबोलाइज हो ही नहीं रहा था। मतलब एक 500 mg मटेरियल भी मेटाबोलाइज नहीं हो पा रहा। आयुर्वेद में हम भी बोलते हैं कि बहुत 10 ग्राम 20 ग्राम की डोज कई बार मेटाबोलाइज नहीं हो पाती है, क्योंकि बॉडी इतनी इक्विप्ड नहीं होती है, लीवर इतना इक्विप्ड नहीं होता, लेकिन ग्लूकोसामीन सल्फेट तो 200-250 mg भी मेटाबोलाइज नहीं हो पाती है। अब वो मेटाबोलाइज नहीं हो पाएगा तो जितने भी डायबिटिक पेशेंट थे उनकी शुगर जंप करती है, उनकी शुगर जंप करने लग गई, उनको शुगर रहने लग गई। जब उनको शुगर रहने लग गई तो उन लोगों को समझ आया, तो बाद में क्या किया गया, एक सेफ प्रोडक्ट बनाया गया।